बिहार में भी इस वक्त उपचुनाव चल रहा है। सीधे आपको लिए चलेंगे बिहार, जहाँ से मेरे सहयोगी shashi bhushan इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। shashi bhushan, आपकी मौजूदगी कहाँ पर है? वहाँ से तस्वीरें हमारे दर्शकों तक पहुंचाइए। क्या है इस वक्त वोटिंग का हाल?
नहीं देखिए, बिहार की चार विधानसभा सीटों पे बाई इलेक्शन हो रहे हैं, जिसमें एक सीट तरारी है और इस वक्त हमारी मौजूदगी भी तरारी विधानसभा सीट पर है। ये बूथ संख्या आठ है जो तरारी के अंदर मिल्की मोहल्ला है। और देखिए यहाँ केंद्रीय बलों की तैनाती है, सीआईएसएफ के भी जवान लगाए गए हैं, जो बिहार पुलिस के जवान हैं डिप्लॉयमेंट में वो भी हैं, तमाम जो ऑब्जर्वर्स हैं वो भी लगातार मॉनिटर कर रहे हैं। तो चुनाव आयोग ने जो कमिटमेंट किया था कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराया जाएगा, उसको कहीं ना कहीं ग्राउंड पे इंप्लीमेंट किया जा रहा है। हालाँकि वोटर्स में बहुत ज्यादा उत्साह हमने सुबह से नहीं देखा है नेहा, और बाई इलेक्शन में ये चीजें दिखती भी हैं कि वोटर्स उस तरीके से नहीं आते हैं जब जनरल इलेक्शन होते हैं या जनरल असेंबली इलेक्शन होते हैं। लेकिन हाँ, एक बात जरूर है कि इस बार जो तरारी की जंग जीतेगा वो 2025 के लिहाज से बेहद खास होने वाला है, क्योंकि मौजूदा वक्त में ये सीट भाकपा माले के पास रही है। पिछले दो टर्म्स में नेहा, 2015 में यहाँ से सुदामा प्रसाद जीते, उसके बाद फिर 2020 में भी जीते। आरा लोकसभा सीट से सुदामा प्रसाद सांसद बन गए थे, तो यहाँ बाई इलेक्शन हो रहे हैं उसके बाद से, तो इस लिहाज से भी महत्वपूर्ण है। महागठबंधन का कैंप जो है वो मानता है कि पूरा शाहाबाद का जो रीजन है, जिसमें भोजपुर, कैमूर, बक्सर और औरंगाबाद तक का इलाका आता है, इस पूरे इलाके में जो लेफ्ट के साथ उनका अलायंस है, भाकपा माले के साथ, वो अलायंस उनके लिए बहुत फ्रूटफुल रहा है। तो क्या इस बार भी लेफ्ट अपना किला बचा पाएगा, ये बड़ा बड़ा सवाल है। बीजेपी ने यहाँ बहुत गेम चेंजर के तौर पे पूर्व विधायक सुनील पांडे, जो इसी तरारी से विधायक हुआ करते थे कभी जेडीयू से, आ, उनकी जगह उनके बेटे को उम्मीदवार बनाया है इस बार यहाँ पे विशाल प्रशांत को। जनसुराज पार्टी के भी कैंडिडेट हैं, तो आ, लड़ाई को त्रिकोणीय बनाने की कोशिश तो की जा रही है, क्या वो कोशिश सही हो पाएगी या जमीन पे दिखेगा, ये नतीजे बताएँगे। लेकिन फिलहाल ये कह सकते हैं कि बाई इलेक्शन में बहुत ज्यादा उत्साह हमें वोटर्स के बीच अभी तक नहीं देखने को मिला है। हो सकता है दिन जैसे जैसे चढ़ेगा शायद वोटर्स निकल करके ज्यादा पहुंचेंगे।
लेकिन shashi bhushan, ये कहा जा रहा है कि इन चार सीटों पर परिवारवाद का बोलबाला है। किसी की बहू को टिकट मिला है, किसी के बेटे को, और जो कैंडिडेट्स भी आप बता रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि परिवारवाद वहाँ पर इस वक्त छाया हुआ है इन चार सीटों पर।
हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। देखिए, सुरेंद्र यादव जहानाबाद से सांसद बन गए, बेलागंज सीट खाली हुई तो वहां उनके बेटे विश्वनाथ यादव को टिकट दिया आरजेडी ने। रामगढ़ सीट पर सुधाकर सिंह विधायक हुआ करते थे, जगदानंद सिंह जो आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष हैं उनके बेटे, वो सांसद बन गए बक्सर से, तो जगदानंद सिंह के जो दूसरे बेटे हैं अजीत सिंह, उनको वहां आरजेडी ने कैंडिडेट बनाया। दीपा मांझी जो जीतन राम मांझी की बहू हैं, जीतन राम मांझी इमामगंज सीट से विधायक हुआ करते थे, गया से जीत करके केंद्र में मंत्री बने, तो उनकी जगह जो चुनाव हो रहे हैं उनकी सीट पे वहां दीपा मांझी को उन्होंने हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा से उम्मीदवार बनाया। और यहाँ भी देखिए पूर्व विधायक जो सुनील पांडे हैं उनके बेटे को कैंडिडेट बनाया गया है। तो ये आप जो कह रही हैं उसमें बहुत बात में सटीक है वो बात अपने आप में कि परिवारवाद का बोलबाला तो यहाँ बाई इलेक्शन में दिख रहा है, लेकिन इसके बीच एक बड़ी चुनौती।
ठीक है, मेदिनीपुर अब सीधे आपको लिए चलेंगे। मेदिनीपुर में मेरे सहयोगी अनुपम मिश्र इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। अनुपम, जिस तरह का वहां बिहार से हाल आ रहा है, वहां की तस्वीरें सामने आ रही हैं, बहुत ज्यादा उत्साह वोटर्स में नहीं दिखाई दे रहा है बाई इलेक्शन को लेकर। पश्चिम बंगाल का क्या हाल है, वहां पर वोटर्स उत्साहित हैं इस बाई इलेक्शन को लेकर? दो घंटे की वोटिंग में क्या तस्वीरें दिखाई दे रही हैं?
जी देखिए, बाई इलेक्शन वैसे तो नॉर्मली थोड़ी भीड़ कम होती है, वही स्थिति यहाँ पर दिखाई दे रही है। इक्का दुक्का वोटर्स जरूर आ रहे हैं और यहाँ पर काफी सारे बूथ हैं जिनमें एक दो जो बूथ हैं वहां पर लाइन लगी हुई है। मैं मेरे पीछे एक जो बूथ है उसमें हल्की कतार लगी हुई है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत ही कम वोटिंग हो रही है, वोटिंग हो रही है, पर चूंकि आपको मालूम है पश्चिम बंगाल में वोट का प्रतिशत बहुत ज्यादा होता है, सत्तर अस्सी प्रतिशत वोट होता है, लेकिन बाईपोल है इसलिए हो सकता है उतना प्रतिशत न हो, कम हो, और उसकी झलक एक बानगी यहाँ पर दिखाई भी दे रही है। बहुत लंबी कतारें जो हमें देखने, हम देखने के आदी हैं पश्चिम बंगाल से, वो यहाँ पर नहीं है, लेकिन तब भी यहाँ पर कतारें देखने को मिल रही हैं। हालांकि उत्साह पहले ऐसा नहीं है चूंकि बाई इलेक्शन है, छह सीटें हैं और लब्बोलुआब भी आपको बता दूं छह सीटों में एक सीट जो है उत्तर बंगाल के मदारीहाट में, वहां पर बीजेपी जीती थी 2021 में, बाकी की पांच सीटों पर टीएमसी का बोलबाला रहा है। 2021 में उन्होंने जीत हासिल की थी और इस बार सबकी नजर है कि आरजीकर का जो मसला हुआ था उसके बाद क्या इस पर वोट पर कोई प्रभाव पड़ता है। और दूसरी बात है कि लेफ्ट और कांग्रेस इस बार अलग-अलग लड़ रहे हैं। लेफ्ट पहली बार काफी कई सालों बाद कांग्रेस से अलग होकर चुनाव लड़ रहा है यहां पर, और वो देखना चाह रहा है, अपने को टेस्ट करना चाह रहा है कि आरजीकर मसले पर जो बदलाव हुआ है उसकी कोई झलक दिखाई देती है कि नहीं देती है। फिलहाल मुद्दा बहुत कुछ खास नहीं है, आरजीकर के मुद्दे पर ही हर जगह चुनाव का।
ठीक है।